Welcome to Chemistry Academy students आज की वीडियो में पढ़ेंगे how to calculate oxidation number of a complex compound यानी कि कोऑर्डिनेशन कम्प्लेक्स कंपाउंड जो होते हैं, उनका Oxidation Number किस तरह कैलकुलेट करते हैं। अब कम्प्लेक्स कंपाउंड किस तरह के होते हैं, यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये वाला जो कंपाउंड आपको नजर आ रहा है, ये हमारे पास कम्प्लेक्स कंपाउंड है, ठीक है। अब इसमें हम लोगों ने ये जो मेटल आयन होता है, इसका Oxidation Number हमने कैलकुलेट करना होता है, ठीक है। वो किस तरह कैलकुलेट करते हैं, इसका Oxidation Number डिपेंड करता होता है लिगेंड्स पे। अब इसका Oxidation Number कैलकुलेट करने से पहले थोड़ी सी एक दो चीज़ें जो बेसिक कंसेप्ट्स हैं वो क्लियर कर लें कि ये जो हमारे पास बेस कंपाउंड होता है, Coordination Compound होता है, इसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें होती हैं। इसके अंदर एक काउंटर आयन होता है जो शुरू पे लिखा होता है, उसके बाद आगे हमेशा स्क्वेयर ब्रैकेट शुरू होती है। यहाँ पे देख सकते हैं कि ये एक स्क्वेयर ब्रैकेट स्टार्ट हो गई, ठीक है। स्क्वेयर ब्रैकेट के अंदर आपको फिर एक छोटी ब्रैकेट भी नजर आएगी, वो होते हैं हमारे पास नंबर ऑफ लिगेंड्स, उनको क्या बोलते हैं, लिगेंड्स बोलते हैं, और इसको बोलते हैं सेंट्रल एटम, यानी कि ये मेटल होता है, ठीक है। उसके बाद ये जो स्क्वेयर ब्रैकेट के अंदर जितना भी हिस्सा है ना, सारे को हम बोलते हैं कोऑर्डिनेशन स्फीयर बोलते हैं, और ये जो लिगेंड्स की तादाद होती है इसको Coordination Number बोलते हैं। बस इन चीज़ों का ज़हन में रखना है, उसके बाद हम Oxidation Number कैलकुलेट कर सकते हैं। बस ये जो लिगेंड्स होते हैं ना, ये कुछ लिगेंड्स जो होते हैं वो एनायनिक होते हैं और कुछ न्यूट्रल होते हैं, यानी कि इनका Oxidation Number वैल्यू पुट करने के बाद हम लोग मेटल का Oxidation Number बता सकते हैं। अब यहाँ पर कुछ लिगेंड्स की मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे हमारे पास देखिए बी आर नेगेटिव दिया गया है, ठीक है। तो ये हमारे पास जब इसका नाम लिखेंगे तो हम इसको ब्रोमो कहेंगे, और ये हमेशा minus one oxidation state show करेगा। इसी तरह जो फ्लोराइड है उसको हम फ्लोरो कहेंगे, ठीक है। ऑक्सीजन है ऑक्सो कहेंगे, हाइड्रोक्सी है जो माइनस वन शो करे इसको हाइड्रोक्सो कहेंगे, साइनाइड माइनस वन इसको सियानो कहेंगे, ठीक है। आगे इसी तरह C two O four minus two है ऑक्सालेटो है, ठीक है, कार्बोनेटो है, एसीटेटो, ये सारे सारे यहाँ पर ये मोनोडेंटेट है, ये बाइडेंटेट है, ये भी बाइडेंटेट है, ठीक है। उसके बाद इस साइड पे कुछ लिगेंड्स दिए गए हैं, ये सारे के सारे लिगेंड जो है ना ये हमारे पास न्यूट्रल लिगेंड्स हैं, यानी कि इनका Oxidation Number हम जीरो पुट करेंगे। अब कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं, फिर कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे जो पहले नंबर पे एग्जाम्पल दी गई है, इसमें देख सकते हैं कि ये जो शुरू पे लिखा है जिसको हमने काउंटर आयन कहा था, इसका ऑक्सीडेशन सबसे पहले लिखना होता है। एक पोटेशियम जो होता है ये प्लस वन शो करता है, तो यहाँ पे तीन पोटेशियम, इसका मतलब ये प्लस थ्री शो करेगा। इसको प्लस थ्री लिखने के बाद ये जो सारा Coordination Number है इस सारे के ऊपर आपने माइनस थ्री कर देना है, ठीक है। जितना ये प्लस होगा उतना ये सारा नेगेटिव कर देना है। अब हमने किसी तरह इस Coordination Number के ऊपर माइनस थ्री लेके आना है, इस तरह अंदर वाली वैल्यू पुट करनी है कि आपके पास माइनस आंसर माइनस थ्री आए। अब देखिए जो साइनाइड अभी हमने पढ़ा है, साइनाइड क्या शो कर रहा था, माइनस वन शो कर रहा था, तो माइनस वन शो कर रहा है तो साइनाइड है कितने, सिक्स है। सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे ना तो आपके पास क्या आंसर आएगा, इसका माइनस सिक्स आएगा। इसका मतलब है कि ये जो F E C N six है ना, इसके अंदर ये माइनस सिक्स शो कर रहा है, और ये जो Coordination Number था टोटल ये क्या था, माइनस थ्री था, ठीक है, यानी कि कोऑर्डिनेशन स्फीयर के ऊपर जो चार्ज है वो माइनस थ्री है। अब यहाँ पर हमने ऐसी वैल्यू पुट करनी है आयरन की, जो एफ ई मेटल होगी, ऐसी वैल्यू की पुट करनी है कि आपके पास ये आंसर आ जाए। अब यहाँ पर अगर हम थ्री पुट कर देते हैं, देखिए प्लस का थ्री पुट करते हैं ना, तो इन दोनों हिस्सों को सॉल्व करने के बाद आपके पास ये वाला आंसर आ जाएगा। इसका मतलब एफ ई का जो Oxidation Number होगा वो हमेशा प्लस थ्री होगा।
अब नेक्स्ट एक और एग्जांपल सॉल्व करते हैं, फिर अच्छी तरह कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे भी हम देख सकते हैं कि एन ए थ्री दिया गया है, एक सोडियम प्लस वन है तो ये तीन का क्या हो गया, प्लस थ्री हो गया। ये कोऑर्डिनेशन सॉरी कोऑर्डिनेशन स्फीयर के ऊपर चार्ज फिर से माइनस थ्री। अब एफ जो है फ्लोराइड जो ऊपर अभी हमने पढ़ा ये माइनस वन था, तो सिक्स का क्या आ गया, सिक्स का आ गया हमारे पास माइनस सिक्स आ गया। ये माइनस सिक्स है तो इसका मतलब एल्यूमिनियम क्या शो करेगा, फिर प्लस थ्री शो करेगा। इसी वजह से तो हमारे पास ये आंसर है इन दोनों को हल करने के बाद, तो एल्यूमिनियम का Oxidation Number क्या होगा, प्लस थ्री होगा। इसी तरह एक और एग्जाम्पल हम सॉल्व करते हैं, सी ओ एस ओ फोर है, साथ में अमोनिया दिया गया। अब देखिए ऊपर जो मैंने आपको एक चार्ट दिखाया, टेबल दिखाया, उसके अंदर अमोनिया क्या ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर रहा था, जीरो, क्योंकि ये न्यूट्रल लिगेंड्स है, ठीक हो गया। अब सल्फेट जो होते हैं ये माइनस टू होते हैं, माइनस टू। अब देखिए इसके शुरू में कोई नहीं चीज़ दी गई, अब उन्होंने खुद ही कोऑर्डिनेशन स्फीयर के ऊपर प्लस वन दे दिया। अब प्लस वन लेके आना है, एस ओ फोर का माइनस टू है, इसका मतलब है कि कोबाल्ट का अगर हम प्लस थ्री पुट करते हैं ना तो ये प्लस थ्री माइनस टू, तो ही आपके पास प्लस वन आंसर आ सकता है। तो इसका मतलब जो कोबाल्ट है ये क्या ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है, प्लस थ्री शो कर रहा है। इसी तरह लास्ट एग्जाम्पल आती है जिसमें कोऑर्डिनेशन स्फीयर के बाहर वाली साइड पे भी एक आयन दिया गया है, ठीक है। अब देखें नाइट्रेट जो होता है ये माइनस वन होता है, लेकिन यहाँ पर कितने तीन है तो इसको तीन से मल्टीप्लाई करेंगे ना तो माइनस थ्री हो जाएगा। इसका मतलब ये सारा माइनस थ्री है, तो ये सारे का सारा Coordination Number क्या बन जाएगा, कोऑर्डिनेशन स्फीयर का चार्ज क्या बन जाएगा, कोऑर्डिनेशन स्फीयर का चार्ज बन जाएगा प्लस थ्री बन जाएगा, क्योंकि ये सारे का सारा माइनस थ्री है। अब अमोनिया जीरो है तो इसका मतलब ये प्लस थ्री जो है फिर ये क्रोमियम का होगा, इसी वजह से इसके ऊपर प्लस थ्री आ रहा है, तो इसका मतलब क्रोमियम का Oxidation Number क्या आ जाएगा, प्लस थ्री आ जाएगा। तो ये आज की वीडियो थी, उम्मीद है कि सारे बच्चों को Oxidation Number कैलकुलेट करना आ गया।